देखिए एक शाब्द है दैहिक, इस वीडियो में दैहिक को इंग्लिश और हिंदी में क्या बोलते हैं जानेंगे एक्जाम्पल से सेंटेंसेस में यूज करके इस शाब्द को अच्छी तरह से समझेंगे देखिए दैहिक मतलब होता है related to the body, मतलब शरीर से या देह से संबंधित जो कोई चीज हो उसको हम दैहिक बोलते हैं या वो दैहिक जिसे अंग हो गया, पार्ट्स हो गया, वो दैहिक हुए इंग्लिश में दैहिक को बोलेंगे bodily, physical, relating to body, anatomical, corporal या carnal, हिंदी में दैहिक को बोलेंगे शारीरिक, जिसमानी, शरीर से संबंधित, शरीर अथवा देह संबंधि को हम दैहिक बोलेंगे अब example से sentences में समझते हैं, जैसे बोलेंगे वो अपने दैहिक दर से पीडित है, मतलब वहाँ इंग्लिश में, he is suffering from his physical pain, दूसरा example होगा, दैहिक विकास मानाव के संपोन जीवन को परभावित करता है, तो मतलब वहाँ, इंग्लिश में, physical development affects the entire life of a human being, उमीद है कि आपने द इंग्लिश और हिंदी में और example के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है, thanks for watching Educare Desk